क्या आपने Conscious Mind, चेतन मन और Sub-Conscious Mind अब चेतन मन के बारे में सुना है? अगर नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है Beyond the Imagination यानि कलपना से परे या हम बात करते हैं कुछ ऐसे टॉपिक्स पर जो आपको मजबूर करते हैं अपनी कलपना से परे सोचने पर चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पे मान लीजिए कि हमारा दिमाग एक बरफ की शिला के समान है जो की समूत्र में तैर रही है जिसका 10 परतिशत हिस्सा पानी की सतह के उपर है और 90 परतिशत हिस्सा पानी की सतह के नीचे सिग्मन फरोड जो की एक आस्ट्रीय नियूरोलोजिस्ट एंड फादर ओफ मोर्डन साइकलोजी थे वो बताते हैं कि यही स्थेति हमारे दिमाग की है जो 10% हिसा पानी के उपर है वो हमारा conscious mind है और बचा हुआ 90% हिसा वो हमारा subconscious mind है और unconscious mind है चलिए बात करते हैं conscious mind की conscious mind हमारा दिमाग का वो हिसा होता है जो कि हमारे present को control करता है यानि दूसरे शब्दों में कहें तो यह हमारे सारे voluntary actions को control करता है जैसे चलना, बैठना, उठना, दोडना यानि जो actions हमारे control में होते हैं यह सारे actions हमारा conscious mind control करता है अब बात करते हैं subconscious mind की यह हमारे दिमाग का वो हिसा होता है चहां से हमारे emotions और memory store होती है यह हिसा conscious conscious mind के बीच का होता है यहां वो memory store होती हैं जो हम भूल जाते हैं पर लेकिन जब हम अपने दिमाग पर थोड़ा जोड डालते हैं या याद करने की कोशिश करते हैं फिर वो memory सब conscious mind से conscious mind में आ जाती है मतलब हमें याद आ जाती है चलिए मैं आपको एक उधारन से समझाने की कोशिश करता हूँ मान लीजिए कि आपने अपना wallet यानि purse कहीं रखा हुआ है मगर आपको सही से याद नहीं आ रहा कि आपने उसे कहां रखा हुआ है जबकि रखा आपने ही है मगर आपको अभी क्लिक नहीं हो रहा है कि आपने उसे कहां रखा है यानि वो memory आपके सब conscious mind में जा चुकी है मगर आप अपने दिमाग पर थोड़ा जो डालते हैं तो वापिस आपको याद आ जाता है कि आपने उसे कहां रखा है मतलब वो memory आप सब conscious mind से आपके mind में जो की conscious mind है उसमें आ जाती है ऐसा ही हमारे साथ exam hall में भी होता है अगर हमें कोई प्रशन का उत्तर ना आए तो हम उसको थोड़ी देर तक सोचते हैं फिर हम उसको जैसी हम लिखना शुरू करते हैं तभी वो प्रशन का उत्तर हमारे दिमाग में आना शुरू हो जाता है यही सब काम हमारे सब conscious mind द्वारा किया जाता है शायद अब आपको सब conscious mind थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगा होगा अगर मैं आपको होर सरल भाषा में बताऊं तो हमारे जितने भी involuntary action होते हैं वो सब conscious mind द्वारा ही control किया जाते हैं जैसे कि हमारे दिल का धड़कना जो कि हमारे control में नहीं होता digestion of food, खाने को पचाना, सांस लेना यह सब involuntary action है जो कि सब conscious mind द्वारा ही control किया जाते हैं यहां तक कि गहरी नीद में सोना भी subconscious mind ही control करता है वहीं अगर unconscious mind की बात करें तो यह हमारे दिमाग का वो हिस्सा होता है जो सबसे बड़ा हिस्सा होता है यह वो हिस्सा होता है जहां हम अपनी feelings दभा कर रखते हैं कुछ ऐसी बातें जो हम किसी को नहीं बता सकते जैसे कि हमारी डिजायर्स वो कोई भी डिजायर्स हो सकती है जैसे कि कोई सेक्शुल डिजायर्स जो हम शायद ही किसी को बता सकते है आपने डिप्रेशन के बारे में तो सुना ही होगा डिप्रेशन का से बड़ा कारण यही होता है हमारा Unconscious Mind हम इसमें कुछ ऐसी बातें तबाकर रखते हैं जो हमें अंदरी अंदर खोकला करती रहती है और कुछ समय बाद यही बातें हमारी डिप्रेशन का कारण बनती है तो दोस्तों यह कुछ बातें थी तो प्रिस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चले मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद